हो सकता है कि सुनने में यह काफी आश्चर्यजनक लगे, लेकिन सच्चाई यही है कि पृथ्वी आज से लगभग 4000 मिलियन ईयर्स पहले एग्जिस्टेंस में आई थी। धरती पर मानव का उदय आज से लगभग 26 लाख साल पहले हुआ था, यानी अराउंड 2.6 मिलियन ईयर्स पहले। कृषि या एग्रीकल्चर की शुरुआत लगभग 9000 ईसा पूर्व में, यानी आज से लगभग 11000 साल पहले हुई थी। एग्रीकल्चर की शुरुआत से पहले ह्यूमन कम्युनिटीज अपनी जिंदगी को चलाने और खाना जुटाने के लिए लगभग पूरी तरह से हंटिंग और गैदरिंग यानी शिकार करने और भोजन का संग्रह करने जैसी एक्टिविटीज पर डिपेंडेंट थी। ये सभी फैक्ट्स इंडिकेट करते हैं कि ह्यूमन स्पीसीज अपने एग्जिस्टेंस के लगभग 90% टाइम में मुख्य रूप से हंटिंग और गैदरिंग की एक्टिविटीज पर सरवाइव करती रहीं। इस समय इन कम्युनिटीज के लिए भोजन प्राप्त करने का केवल एक तरीका था और वह था उसे जुटाना यानी फूड प्रोक्योरमेंट। कृषि के साथ ही मानवीय समुदायों यानी ह्यूमन कम्युनिटीज ने खाने का उत्पादन यानी फूड प्रोडक्शन करना शुरू किया। शिकार और भोजन संग्रहण या हंटिंग और गैदरिंग एक्टिविटीज के लिए सबसे प्राइमरी रिक्वायरमेंट थी इन एक्टिविटीज को सक्सेसफुली कर पाने के लिए पत्थरों के औजार या हथियारों की अवेलेबिलिटी, और इस तरह से stone tools ह्यूमन एग्जिस्टेंस और इन ह्यूमन कम्युनिटीज या मानवीय समुदायों के subsistence strategies यानी जीवन यापन की नीतियों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बने रहे थे। पुरा और मध्यपाषाणकालीन या Palaeolithic और मेसोलिथिक टाइम्स के मानवीय समुदाय लगातार फूड प्रोक्योरमेंट यानी खाना जुटाने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर लगातार घूमते रहते थे और इसीलिए इन कम्युनिटीज के बारे में आर्कियोलॉजिकल एविडेंस आसानी से नहीं मिल पाता है, क्योंकि ये एक जगह पर लगातार नहीं रहते थे और किसी स्थान को छोड़ने पर ये पीछे कोई बहुत डिटेल्ड आर्कियोलॉजिकल इंफॉर्मेशन या प्रोफाइल नहीं छोड़ते थे।
दूसरी बात यह है कि दुनिया भर में ह्यूमन एग्जिस्टेंस के सबसे शुरुआती दौर, विशेष रूप से Palaeolithic और मेसोलिथिक समय के बारे में हिस्टोरिकल एविडेंस के तौर पर ह्यूमन रिमेन्स बहुत ही कम संख्या में मिले हैं। भारत में तो ये लगभग न के बराबर हैं और जो एकाध मिले भी हैं वे काफी बाद के समय के हैं। ऐसी स्थिति में शुरुआती पाषाण काल यानी अर्ली stone age की स्टडी के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं वे हैं उस समय के बने पत्थर, लकड़ी या हड्डी के औजार। आमतौर पर ये सभी मटेरियल्स नॉन पेरिशेबल होते हैं, यानी समय के साथ नष्ट नहीं होते हैं, और इसलिए बड़ी संख्या में इन वस्तुओं से बने औजार दुनिया और भारत के अलग-अलग हिस्सों से प्राप्त हुए हैं और आर्कियोलॉजिस्ट मुख्य रूप से इन्हीं औजारों के डिटेल्ड एग्जामिनेशन और एनालिसिस के बेसिस पर इस समय के इतिहास को समझने की कोशिश करते हैं। ह्यूमन कम्युनिटीज के सेडेंटराइजेशन या एक ही जगह पर परमानेंटली रहने की शुरुआत के साथ ही उनके बारे में हिस्टोरिकल एविडेंस अधिक मात्रा में अवेलेबल होने लगता है और साथ ही यह एविडेंस बेहतर ढंग से प्रिजर्व्ड भी रहता है। आगे बढ़ने से पहले हमारे लिए एक आस्पेक्ट पर संक्षेप में चर्चा करना इंपॉर्टेंट है। यह समझना जरूरी है कि अपने लंबे इतिहास में मानवीय समुदायों और समाजों या ह्यूमन कम्युनिटीज और सोसाइटीज ने लगातार अपने जीवन यापन की नीतियों, जिसे अंग्रेजी में subsistence strategies कहा जाता है, में बदलाव किया। Subsistence strategies को हम सामान्य रूप से भोजन प्राप्त करने की अलग-अलग स्ट्रैटेजीज के तौर पे समझ सकते हैं और ह्यूमन कम्युनिटीज लगातार इस बात का प्रयास करती रहीं कि किस प्रकार भोजन प्राप्त करने की प्रोसेस को इजी और एफिशिएंट बनाया जा सके। ह्यूमन पास्ट में जीवन यापन की पद्धतियों में होने वाले चेंजेस मोटे तौर पर बेहतर एफिशिएंसी और ज्यादा से ज्यादा भोजन प्राप्त करने के लिए ही हुए थे। Subsistence strategies में आने वाले इन बदलावों ने मानव के इतिहास को बड़े पैमाने पर प्रभावित किया है। उदाहरण के लिए मानवीय इतिहास में पशुपालन यानी पैस्टोरलिज्म और कृषि यानी एग्रीकल्चर की शुरुआत, गैर कृषि अर्थव्यवस्था जैसे व्यापार या ट्रेड, शहरीकरण या अर्बनाइजेशन आदि बड़े-बड़े ऐतिहासिक बदलाव मोटे तौर पर इन्हीं subsistence strategies में आने वाले चेंजेस के कारण ही संभव हुए थे।
पर शुरुआती दौर में होने वाले चेंजेस के पीछे दो महत्वपूर्ण कारण दिखाई देते हैं, जो हालांकि बहुत स्लो और लंबे समय में हुए थे, पर उन्होंने मानव के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पहला कारण था मानव के एंसेस्टर्स की बौद्धिक तथा शारीरिक क्षमताओं यानी इंटेलेक्चुअल और फिजिकल कैपेबिलिटीज में वृद्धि या एनहेंसमेंट। इन क्षमताओं की वृद्धि में दो परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण थे। पहला, मानव के पूर्वजों द्वारा चार की बजाय दो पैरों पर चलने की क्षमता, जिसे अंग्रेजी में बाइपेडलिज्म कहा जाता है, को विकसित करना, जो आज से लगभग 70 लाख साल पहले हुआ था, और साथ ही आज से लगभग 25 लाख साल पहले मानवीय मस्तिष्क यानी ह्यूमन ब्रेन की बनावट और संरचना यानी शेप और स्ट्रक्चर में बदलाव, जिसने उन्हें दिमागी तौर पर बाकी जानवरों से कहीं बेहतर बना दिया। इन परिवर्तनों ने निश्चित रूप से इन समुदायों को बेहतर औजार बनाने और उन्हें अच्छे ढंग से प्रयोग करने के लिए भी तैयार किया होगा। साथ ही एनवायरमेंटल और इकोलॉजिकल फैक्टर्स या पर्यावरणीय कारकों ने भी ह्यूमन कम्युनिटीज में आने वाले परिवर्तनों को प्रभावित किया होगा। बौद्धिक और शारीरिक क्षमताओं में एनहांसमेंट तथा बदलती इकोलॉजिकल कंडीशंस ने शायद मानव को ये समझ विकसित करने में सहायता की होगी कि वह एक ऐसा औजार जिसकी शेप और फॉर्म उसने पहले ही दिमाग में बना रखी थी, कैसे बना सकता है। वैसे तो ये बात बहुत सामान्य सी लगती है, लेकिन जब मानव ने ये कैपेबिलिटी हासिल की होगी कि वह किसी भी वस्तु को अपने दिमाग में सोचे और फिर उसे ठीक वैसे ही बना पाए, तो निश्चित रूप से ये उसके लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि रही होगी। बाद में इसी इंटेलेक्चुअल एडवांसमेंट के चलते पत्थर के एक बेसिक ऑल पर्पस टूल, जिसकी यूटिलिटी बहुत ही लिमिटेड रही होगी, की बजाय अलग-अलग किस्म के स्पेशलाइज्ड stone tools का विकास संभव हो पाया। साथ ही जीवन यापन की तकनीक में एफिशिएंसी लाने के लिए बड़े और भारी भरकम औजारों की बजाय छोटे और हल्के औजारों में परिवर्तन भी इन्हीं बौद्धिक और शारीरिक क्षमताओं के विकास के कारण संभव हो पाया होगा। बौद्धिक और शारीरिक क्षमताओं में एनहेंसमेंट के कारण पत्थर के औजारों को बनाने में आए परिवर्तनों और रिफाइनमेंट्स ने सीधे-सीधे subsistence strategies या जीवन यापन की नीतियों और पद्धतियों में चेंजेस को आगे बढ़ाया होगा।
यह माना जाता है कि बौद्धिक क्षमताओं यानी इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटीज में होने वाले लगातार विकास ने टूल्स बनाने की बेहतर तकनीक को आगे बढ़ाया। बेटर टेक्निक और टूल्स बनाने की प्रोसेस पर अधिक कंट्रोल की वजह से कम समय में ज्यादा औजार बनने लगे। कच्चे माल की वेस्टेज पहले से कम होती चली गई और ज्यादा प्रभावी औजार बनाए जाने लगे, जिनसे और अच्छे नतीजे मिलने लगे। पत्थर के औजारों में जैसे जैसे वैरायटीज बढ़ती चली गईं, वैसे वैसे मानव के लिए और अधिक जानवरों की स्पीसीज का शिकार करना पॉसिबल हो पाया। इसे हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। शुरुआती दौर के भारी भरकम और बड़े औजारों से खरगोश, मछलियों और हिरण जैसे चपल या स्विफ्ट जानवरों का शिकार करना लगभग असंभव रहा होगा। इन औजारों से भारी भरकम पर कम तेजी से दौड़ने वाले जानवरों जैसे जंगली भैंसा, जंगली सुअर आदि का शिकार कंपैरेटिवली आसान तो रहा होगा, पर इसमें खतरे भी बहुत अधिक होते होंगे। बाद में छोटे-छोटे औजारों के आविष्कार के साथ तीर कमान और भाले जैसे हथियारों का निर्माण संभव हुआ, जिनसे बहुत तेज गति से भागने वाले जानवरों का दूर से ही शिकार करना पॉसिबल हो पाया होगा। इस प्रकार जितने ज्यादा वैरायटी के औजार मानव के पास अवेलेबल हुए होंगे, उतना ही उसके लिए अलग-अलग जानवरों का शिकार करना पॉसिबल हो पाया होगा। अधिक से अधिक जानवरों की शिकार के लिए अवेलेबिलिटी ने ह्यूमन कम्युनिटीज की इस मजबूरी को भी कम किया होगा कि वे शिकार की खोज में बहुत लंबे क्षेत्र में भ्रमण करें। उदाहरण के लिए, यदि कोई शिकारी समुदाय अपने शिकार के लिए केवल हस्तकुठार यानी handaxe जैसे भारी भरकम और कम एफिशिएंट औजार पर निर्भर है, जिससे वह केवल बड़े और कंपैरेटिवली स्लो मूविंग जानवरों का शिकार कर सकता है, तो ऐसी स्थिति में क्योंकि वह जानवरों की लिमिटेड स्पीसीज का ही शिकार कर सकते हैं, इसलिए इस बात की पॉसिबिलिटी बहुत कम होगी कि एक छोटे से एरिया में उन्हें बड़ी संख्या में ऐसे जानवर मिलें और इन सिचुएशंस में उन्हें लगातार ऐसे जानवरों का शिकार करने के लिए ज्यादा बड़े एरियाज में घूमते रहना होगा। इसके अपोजिट अगर कोई स्पीसीज हस्तकुठार या handaxe जैसे औजारों के साथ-साथ ऐसे छोटे औजारों का भी प्रयोग करने में सक्षम है जो हल्के हों और जिनका प्रयोग तीर कमान और भालों पर किया जा सके, तो ऐसी सिचुएशन में वे बड़े जानवरों के साथ-साथ छोटे और तेजी से भागने वाले जानवरों का शिकार भी कर सकते हैं और क्योंकि उनके सामने शिकार करने के लिए जानवरों के ऑप्शंस अधिक हैं, इसलिए उनके लिए बहुत बड़े एरियाज में घूमने की मजबूरी भी लगभग न के बराबर होगी। इस बात में कोई डाउट नहीं है कि बौद्धिक विकास के साथ-साथ औजार तकनीक में आए बदलाव के चलते कलेक्टिवली मिलकर शिकार करने की स्ट्रैटेजीज में भी बदलाव आया होगा, जिसके चलते इन समुदायों के लोगों के बीच एक इमोशनल बॉन्ड भी विकसित हुआ होगा। मानवीय इतिहास के बहुत से अलग-अलग आयामों में से एक यह भी माना जाता है कि किस प्रोसेस के माध्यम से मानवीय समुदाय या ह्यूमन कम्युनिटीज घुमंतु से स्थायी होती चली गईं। इतिहास लेखन के संदर्भ में इस प्रश्न पर कई लंबी डिबेट्स देखी जा सकती हैं। एक बहुत ही प्रचलित और मान्य दृष्टिकोण यह है कि कृषि के साथ ही मानवीय समुदायों ने एक स्थान पर पूरी तरह से स्थायी रूप से बसने की शुरुआत की। इसके पीछे मूल तर्क यह है कि कृषि की पूरी प्रक्रिया मिट्टी को बुआई के लिए तैयार करने से लेकर फसल की कटाई तक महीनों तक चलती है और ऐसी स्थिति में एक ही स्थान पर रहने के अलावा और कोई चारा नहीं होता। तो इस प्रकार कृषि की उत्पादन प्रक्रिया के चलते स्थायीकरण महत्वपूर्ण माना गया। इसमें कोई संदेह नहीं है कि कृषि की शुरुआत ने स्थायीकरण की प्रक्रिया को और मजबूत बनाया, पर सवाल ये उठता है कि क्या एक ही स्थान पर हमेशा के लिए बस जाने की प्रक्रिया की शुरुआत कृषि के साथ ही हुई थी या ये पहले से चली आ रही थी। अब ऐसा माना जाने लगा है कि स्थायीकरण एक ऐसी प्रक्रिया थी जो अचानक ना होकर धीरे-धीरे सैकड़ों या हजारों वर्षों में पूरी हुई थी। इसके विषय में कई मत दिए जाते हैं। एक संभावना यह भी है कि जैसे-जैसे मानवीय समुदायों के औजार बेहतर हुए, वैसे-वैसे शिकार के लिए उपलब्ध जानवरों की स्पीसीज में भी बढ़ोतरी हुई। यह बात हम पहले ही कर चुके हैं। ज्यादा जानवरों की अवेलेबिलिटी की वजह से मानवीय समुदायों को लंबे क्षेत्र में लगातार घूमते रहने की जरूरत में धीरे-धीरे निश्चित रूप से कमी आई होगी। क्या ऐसा माना जा सकता है कि शिकार के लिए घूमे जाने वाले क्षेत्र का लगातार कॉन्ट्रैक्शन इसी स्थायीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत था? इसी संदर्भ में यह भी कहा जा सकता है कि लगातार एक ही एरिया में घूमते रहने की वजह से उस क्षेत्र के साथ मानवीय समुदायों का एक आत्मिक जुड़ाव या इमोशनल अटैचमेंट बढ़ता चला गया होगा।
ऐसा माना जा सकता है कि रहने की एक सिक्योर्ड प्लेस, खाने और पानी की अवेलेबिलिटी और साथ ही पत्थर के औजार बनाने के लिए सही ढंग के कच्चे माल यानी बेहतर पत्थर की अवेलेबिलिटी शायद इस बात को डिसाइड करने में सहायक रहते होंगे कि किन क्षेत्रों को भ्रमण के लिए प्राथमिकता दी जाए। bhimbetka मध्य प्रदेश में भोपाल और होशंगाबाद के बीच विंध्य पर्वतमाला के घने जंगलों में स्थित है। यह वही एरिया है जहां से बेतवा नदी का उद्गम या एमरजेंस होता है। bhimbetka में सैंडस्टोन या बलुआ पत्थर के ऊपर जमी हुई बसाल्ट की लेयर्स के कटाव की वजह से गुफाओं जैसे स्ट्रक्चर्स दिखाई देते हैं। इन्हीं गुफाओं में पाषाण काल के मानव समूहों ने इधर-उधर घूमते हुए समय बिताया था। bhimbetka की गुफाएं अपनी प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध हैं और वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में नामित हैं। ये पूरा क्षेत्र घने जंगलों और छोटी बड़ी बरसाती नदियों और नालों से भरा पड़ा है। घनी वनस्पति और पानी की अवेलेबिलिटी की वजह से यहां बहुत अलग-अलग स्पीसीज के जानवर आज भी मिलते हैं। बलुआ पत्थर की पहाड़ियों से क्वार्ट्जाइट नाम का पत्थर मिलता है, जो पत्थर के औजार बनाने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। इसी क्षेत्र में चाल्सडनी नाम का पत्थर भी मिलता है, जो सूक्ष्म पाषाण औजार या माइक्रोलिथिक टूल्स बनाने के लिए बेहतर माना जाता है। इस तरह बेतवा के इस उद्गम क्षेत्र, जिसे बेतवा सोर्स रीजन भी कहा जाता है, के क्षेत्र में bhimbetka और इसके अलावा लगभग 650 ऐसी ही गुफाएं मिलती हैं जिनका प्रयोग मानवीय समूहों ने निम्न पुरा पाषाण काल यानी Lower Palaeolithic से लेकर ताम्र पाषाण काल या चालकोलिथिक पीरियड तक लगातार किया। इन मानवीय समुदायों को इस पूरे क्षेत्र में पानी, जानवरों और औजार बनाने के लिए समुचित पत्थरों की कोई कमी नहीं थी। bhimbetka और आसपास के क्षेत्र में हुए आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस ने इन रॉक शेल्टर्स, जिनमें से बहुत सारे पेंटेड रॉक शेल्टर्स या चित्रित शैलाश्रय हैं, में बड़ी मात्रा में Palaeolithic समय के औजार, मुख्य रूप से acheulian handaxe या हस्तकुठार और चाल्सडनी से बने माइक्रोलिथ्स या सूक्ष्म पाषाण मिले हैं। इन गुफाओं को खोजने वाले महान विद्वान वी एस वाकणकर ने इस पूरे क्षेत्र में लगभग 5000 Palaeolithic समय के औजार और लगभग 3 लाख माइक्रोलिथिक टूल्स होने का अंदाजा प्रस्तुत किया है।
एक तर्क यह भी दिया गया है कि इतनी बड़ी संख्या में माइक्रोलिथिक टूल्स इस बात का संकेत करते हैं कि मध्य पाषाण काल आते आते इस क्षेत्र में मानव की जनसंख्या बड़े पैमाने पर बढ़ गई थी। पर इसका यह मतलब भी हो सकता है कि मानवीय समुदाय मध्य पाषाण काल आते आते इस पूरे क्षेत्र तक सीमित रह गए थे, क्योंकि यहाँ उन्हें अपनी जरूरत का हर सामान उपलब्ध था। वे इसी क्षेत्र में लगातार घूम रहे थे और अपने औजारों को पीछे छोड़ रहे थे। अगर ये माना जाए तो कहा जा सकता है कि बेतवा सोर्स रीजन एक ऐसा क्षेत्र था जहाँ मानवीय समुदाय धीरे-धीरे मध्य पाषाण काल आते-आते केंद्रित हो गए थे और शायद ये समुदाय इस काल में इन गुफाओं में अगर स्थायी रूप से ना भी सही तो भी लंबे समय तक रहने लगे थे, जो कि इनमें से कई गुफाओं में बनाए गए चित्रों में उनके जीवन यापन से संबंधित विषयों में रिफ्लेक्ट होता है। इस प्रकार बेतवा सोर्स रीजन जैसे क्षेत्रों ने मानवीय समुदायों के स्थायीकरण में शायद कोई ना कोई भूमिका जरूर निभाई थी। अब हम बात करते हैं औजार तकनीक की, और इसमें सबसे पहले यह समझना जरूरी होगा कि पाषाण युग में कैसे पत्थरों का प्रयोग औजार बनाने के लिए किया गया था। पत्थरों के प्रकारों में सबसे प्रचलित दो थे, एक बिल्लौरी पत्थर और दूसरा सामान्य पत्थर जो चट्टानों से प्राप्त किया जाता था। बिल्लौरी पत्थर, जिसको अंग्रेजी में पेबल कहा जाता है, सामान्य रूप से पहाड़ी क्षेत्र से निकलने वाली नदियों के किनारों और उनकी तलहटी में पाए जाते हैं। यह पत्थर लगातार पानी के द्वारा फ्रिक्शन की वजह से चिकने और गोलाकार हो जाते हैं। माना जाता है कि सबसे पहले पत्थर के औजार बिल्लौरी पत्थर पर ही बनाए जाने शुरू हुए थे, क्योंकि इन्हें आकार देना कंपैरेटिवली इजी था। इसके ठीक विपरीत सामान्य चट्टानों से प्राप्त पत्थर आसानी से उपलब्ध थे और इनकी अलग-अलग वैरायटीज को औजार बनाने के लिए प्रयोग में लाया जा सकता था। शायद इसीलिए इतिहास में सामान्य पत्थर के टुकड़े औजार बनाने के लिए मानवीय समुदायों की पहली पसंद बने रहे। बिल्लौरी पत्थर केवल नदियों के आसपास ही उपलब्ध था और इसके चलते औजार बनाने में इसकी उपयोगिता सीमित ही थी।
पत्थर से बनाए गए औजारों की तकनीक और प्रोसेस को समझने के लिए कोर और फ्लेक्स को समझना भी बहुत जरूरी है। किसी भी पत्थर को औजार में कन्वर्ट करने के लिए उसके ऊपर अलग-अलग ढंग से उसकी सतह के अलग-अलग हिस्सों पर चोट की जाती थी, जिससे उस पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े टूटकर निकल जाते थे। जिस पत्थर को औजार बनाने के लिए यूज किया जाता था उसे कोर या हिंदी में क्रोड़ तथा उस पर चोट करने के बाद उसमें से निकले हुए छोटे बड़े टुकड़ों को फ्लेक या हिंदी में फलक कहा जाता है। सबसे शुरुआती दौर के भारी भरकम औजारों को कोर के हिस्से से बनाया जाता था और इसीलिए इन्हें कोर टूल्स कहा जाता है। पर बाद में जैसे-जैसे औजार तकनीक में बेहतरी हुई, मानवीय समुदायों ने औजार बनाने के लिए फ्लेक्स का प्रयोग करना शुरू किया, जिससे औजार असल में ज्यादा धारदार और हल्के हो सकते थे। यहां पर यह बात समझना भी महत्वपूर्ण है कि किसी भी पत्थर के औजार को केवल या तो कोर या फिर फ्लेक्स को तराश कर बनाया जा सकता है। अब हम औजारों को बनाने की अलग-अलग तकनीकों को समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले यह बात समझना जरूरी है कि औजार बनाने की तकनीक में भी लगातार विकास हुआ था और ऐसी स्थिति में मानव हमेशा इस बात का प्रयास करता रहता था कि उसे कम से कम प्रयास में ज्यादा से ज्यादा बेहतर औजार बनाने में सफलता हासिल हो। औजार बनाने की तकनीक में पांच तकनीकें महत्वपूर्ण मानी जा सकती हैं। ये हैं प्रत्यक्ष आघात या डायरेक्ट परकशन, अप्रत्यक्ष आघात या इनडायरेक्ट परकशन, एनविल आघात यानी एनविल परकशन, द्विध्रुवीय आघात या बाइपोलर परकशन और दबाव तकनीक जिसे अंग्रेजी में प्रेशर फ्लेकिंग कहा जाता है। औजार बनाने की सबसे पुरानी तकनीक आमतौर पर एनविल परकशन को माना जाता है। इस तकनीक में औजार बनाने के लिए यूज्ड पत्थर के टुकड़े को एक बड़ी और भारी भरकम स्टेबल चट्टान पर बार-बार चोट करके आकार देने का प्रयास किया जाता था। यह तकनीक ज्यादा एफिशिएंट नहीं थी क्योंकि इसमें औजार बनाने वाले व्यक्ति का इस पूरी प्रोसेस पर ज्यादा कंट्रोल नहीं होता था।
डायरेक्ट परकशन औजार बनाने की तकनीक के इतिहास में एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव माना जाता है। इस प्रोसेस में औजार के पत्थर पर एक दूसरे पत्थर या लकड़ी या फिर हड्डी के टुकड़े को हथौड़ी की तरह यूज करते हुए सीधे चोट की जाती है। यह प्रोसेस निश्चित रूप से एनविल परकशन की तुलना में तो अधिक एफिशिएंट थी, पर यहां भी पूरी प्रक्रिया पर कंट्रोल काफी सीमित ही था। तीसरी प्रक्रिया थी अप्रत्यक्ष आघात या इनडायरेक्ट परकशन। इस तकनीक में औजार के पत्थर पर किसी छेनी जैसी वस्तु का प्रयोग करते हुए हथौड़े से प्रहार किया जाता था और इस प्रकार यह सीधी चोट नहीं होती थी। छेनी और हथौड़े दोनों को बनाने के लिए पत्थर, लकड़ी या हड्डी का प्रयोग किया जाता था। एफिशिएंसी के मामले में यह पिछले औजारों से बेहतर तकनीक थी, जहां छेनी को ठीक उसी जगह पर रखकर चोट की जाती थी जहां से पत्थर का टुकड़ा निकालना होता था। इस प्रकार इस शैली में औजार बनाने की प्रोसेस पर मानव का कंट्रोल और बेहतर हो गया। द्विध्रुवीय आघात या बाइपोलर परकशन पत्थर के औजार बनाने की टेक्निक और प्रोसेस में बेहतर एफिशिएंसी की ओर एक और कदम था। इस तकनीक में औजार के पत्थर को पहले एक स्थिर चट्टान या स्टेबल रॉक पर रखा जाता था और फिर उस पर एक भारी हथौड़े से चोट की जाती थी, जिसकी वजह से यह पत्थर बहुत से फ्लेक्स में टूटकर बिखर जाता था। यह तकनीक उस कॉन्टेक्स्ट में ज्यादा कारगर थी जहां औजार बनाने के लिए फ्लेक्स का प्रयोग किया जाता था। दबाव तकनीक या प्रेशर फ्लेकिंग सही मायने में पहले से बने औजारों को और बेहतर और मनचाहे आकार देने के लिए और उन्हें धारदार बनाने के लिए प्रयोग में लाई जाती थी। विशेष रूप से यह तकनीक सूक्ष्म पाषाण या माइक्रोलिथ्स के कॉन्टेक्स्ट में ज्यादा रेलेवेंट मानी जाती है। यह तकनीक पत्थर के औजारों को बनाने की एफिशिएंसी या दक्षता को उसके सबसे बेहतर स्तर तक ले जाती है। आमतौर पर टाइम को हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में डिफाइन करने का बेसिस ये होता है कि जिस घटना को एक्सप्लेन किया जा रहा है वह कितने समय पहले घटी है। आज से लाखों साल पहले घटी हुई घटना को घंटों या मिनटों में एक्सप्लेन करना न केवल इलॉजिकल है बल्कि असंभव भी। यही बात सदियों पहले घटी घटनाओं, वर्षों पहले घटी घटनाओं और महीनों पहले घटी घटनाओं के बारे में भी देखी जा सकती है।
पृथ्वी के निर्माण की प्रक्रिया और साथ ही जैविक प्रजातियों, जिनमें वनस्पति और जानवर दोनों ही शामिल हैं, का ओरिजिन और डेवलपमेंट कई लाख वर्षों के टाइम स्पैन में हुए हैं। इस तरह की हिस्टोरिकल प्रोसेसेस को सदियों या वर्षों के माध्यम से एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल है। इसीलिए इतनी प्राचीन घटनाओं या प्रोसेसेस को समझने के लिए Geologic Time Scale या भूवैज्ञानिक समय मान को स्थापित किया गया। इस टाइम स्केल को एस्टैब्लिश करने का सबसे बड़ा कारण अर्थ फॉर्मेशन की प्रोसेस या पृथ्वी के बनने की प्रक्रिया को समय के माध्यम से एक्सप्लेन करने के लिए किया गया था। जब हम पाषाण काल की बात करते हैं, तब भी हम आज से लाखों और हजारों वर्ष पहले की बात कर रहे होते हैं और इसीलिए पाषाण काल के इतिहास को समझने के लिए और इसके माध्यम से आधुनिक मानव और इसके पूर्वजों के ओरिजिन्स को भी समझने के लिए हमें Geologic Time Scale का सहारा लेना ही पड़ता है। Geologic Time Scale का सबसे बाद का चरण चतुर्थ कल्प या क्वाटरनरी कहा जाता है और इसे आगे दो और समय खंडों में विभाजित किया गया है। पहला अत्यंत नूतन या प्लीस्टोसीन और दूसरा नूतनतम या होलोसीन। प्लीस्टोसीन की शुरुआत आज से लगभग 26 लाख वर्ष पहले मानी गई है, जबकि होलोसीन को आज से लगभग 11,500 वर्ष पहले शुरू हुआ बताया गया है। लाखों वर्षों के पृथ्वी के बनने के इतिहास में एक बहुत महत्वपूर्ण प्रोसेस को हिमयुगों के माध्यम से एक्सप्लेन किया गया है। बताया जाता है कि पिछले लाखों करोड़ों वर्षों में पृथ्वी पर हिमयुगों यानी ग्लेशियल और अंतर हिमयुगों यानी इंटरग्लेशियल पीरियड्स के साइकिल्स हुए हैं। ग्लेशियल पीरियड में पृथ्वी लगभग पूरी तरह से बर्फ से ढकी रहती थी और ऐसे दो ग्लेशियल पीरियड्स के बीच में एक ऐसी अवधि भी आती थी जिसमें बर्फ का ये आवरण यानी ये परत पिघल जाती थी और पृथ्वी का तापमान बढ़ जाता था और ये स्थितियां जीवन के लिए काफी फेवरेबल रहती थी। ग्लेशियल और इंटरग्लेशियल दोनों पीरियड्स लाखों वर्षों तक चलते रहते थे। भूवैज्ञानिकों का मानना है कि प्लीस्टोसीन ग्लेशियल और इंटरग्लेशियल पीरियड्स के एक ऐसे ही साइकिल को रिप्रेजेंट करता है और इसी युग में आधुनिक मानव का उदय भी हुआ था। होलोसीन पिछले अंतिम हिमयुग के बाद की अवधि को हमारे सामने दर्शाता है, जिसमें जलवायु, तापमान तथा लाइफ को सस्टेन करने की बेहतर स्थितियां बनती हैं।
इतने प्राचीन मानवीय इतिहास को समझने में सबसे बड़ी समस्या यह है कि हालांकि लाखों वर्ष पूर्व के मानवीय अवशेष दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से पाए तो गए हैं, लेकिन इनकी संख्या बहुत कम है और ऐसी स्थिति में इस समय के इतिहास को समझने का एकमात्र आधार इन लोगों द्वारा प्रयोग में लिए गए पत्थर के औजारों के अध्ययन से ही संभव हुआ है। पुरातात्विक संदर्भ या आर्कियोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में मानव के इतिहास के शुरुआती चरणों को कैटेगराइज करने से पहले यह समझना जरूरी है कि ऐसा किस आधार पर किया गया है। जैसा कि हमने पहले समझा है कि इतिहास में बहुत प्राचीन समय के कॉन्टेक्स्ट में मानवीय अवशेष यानी ह्यूमन रिमेन्स बहुत कम मात्रा में अवेलेबल हैं और इसीलिए इन समुदायों के इतिहास को समझने के लिए उनके द्वारा यूज्ड पत्थर के औजारों का अध्ययन किया जाता है। सबसे ब्रॉडर लेवल पर ह्यूमन हिस्ट्री के सबसे शुरुआती दौर को पाषाण काल या stone age, कांस्य युग या ब्रॉन्ज एज और लौह युग या आयरन एज में डिवाइड किया गया है। यहां हमारे लिए महत्वपूर्ण केवल सबसे पहला चरण यानी पाषाण काल है। आर्कियोलॉजी में पारंपरिक रूप से पाषाण काल को और छोटे कालखंडों में डिवाइड करने के लिए सबसे कन्वीनियंट बेसिस पत्थर के औजारों के साइजेस, शेप्स और फॉर्म्स में आए बदलावों को माना गया और इसी आधार पर पाषाण काल की अलग-अलग सब स्टेजेस या उपचरणों को कालक्रम यानी Chronology के हिसाब से चार हिस्सों में बांटा गया। ये सब स्टेजेस थीं Palaeolithic या पुरा पाषाण, मिजोलिथिक यानी मध्य पाषाण काल, नियोलिथिक या नवपाषाण काल तथा चालकोलिथिक यानी ताम्रपाषाण काल। जैसे जैसे प्रागैतिहासिक समुदायों और समाजों यानी प्री हिस्टोरिक कम्युनिटीज और सोसाइटीज की स्टडी में और बढ़ोतरी हुई, वैसे वैसे इतिहासकारों और आर्कियोलॉजिस्ट्स ने इन प्रागैतिहासिक या पाषाणकालीन लोगों की जीवन शैलियों और जीवन यापन की पद्धतियों को भी समझने का प्रयास किया। और ऐसे में यह बात भी सामने आई कि इन प्रागैतिहासिक समुदायों या समाजों को केवल पत्थर के औजारों के आधार पर कैटेगराइज करना शायद पूरी तरह से ठीक नहीं है और इसीलिए बदलते समय के साथ इन समुदायों का कैटेगराइजेशन करने के कुछ और आधार भी ढूंढे गए। इनमें से एक आधार जो धीरे-धीरे काफी पॉपुलर हुआ है वह है इन समुदायों के जीवन यापन की पद्धतियों में बदलाव का आधार।
Subsistence strategies या जीवन यापन की पद्धतियों के आधार पर इन प्रागैतिहासिक या पाषाणकालीन समाजों को चार हिस्सों में बांटा गया है। पहला, प्रिमिटिव फूड कलेक्टिंग स्टेज या आदिम भोजन संग्रहण चरण, जिसे पुरापाषाण काल के साथ जोड़कर देखा जाता है। दूसरा, एडवांस्ड फूड कलेक्टिंग स्टेज या उन्नत भोजन संग्रहण चरण, यानी वह काल जब मानवीय समुदायों ने भोजन प्राप्त करने की बेहतर रणनीतियों यानी स्ट्रैटेजीज का प्रयोग किया और बहुत से अलग-अलग जानवरों और पेड़ पौधों से भोजन प्राप्त करना शुरू किया। इस चरण को मध्य पाषाण के साथ जोड़कर देखा जाता है। तीसरा चरण इंसिपिएंट फूड प्रोडक्शन स्टेज या आरंभिक खाद्य उत्पादन चरण माना जाता है, जिसमें मानवीय समुदायों ने भोजन संग्रह करने के साथ-साथ भोजन का उत्पादन करने की शुरुआत की। इस चरण का सबसे महत्वपूर्ण बदलाव शुरुआती खेतीबाड़ी के रूप में देखा जाता है। इस चरण को नवपाषाण काल के शुरुआती दौर के साथ जोड़कर देखा जाता है। इस कैटेगराइजेशन का चौथा चरण सेटल्ड विलेज कम्युनिटीज यानी बसे हुए ग्राम समुदायों के काल के रूप में एक्सप्लेन किया गया है, जब लोगों ने बेहतर कृषि के तरीकों को अपनाया, पूरी तरह से एक ही स्थान पर बसकर ग्रामीण जीवन की शुरुआत की, बेहतर मिट्टी के बर्तन बनाना शुरू किया और मटीरियल प्रॉस्पेरिटी या भौतिक समृद्धि के एक नए चरण में प्रवेश किया। इस चरण को सामान्य रूप से विकसित नवपाषाण या ताम्रपाषाण काल के साथ जोड़कर देखा जाता है। धीरे-धीरे आर्कियोलॉजिस्ट्स अब इस बात को मानने लगे हैं कि हालांकि जीवन यापन की पद्धतियों में आए बदलाव के आधार पर किया गया वर्गीकरण पत्थर के औजारों में आए बदलाव के आधार पर किए गए वर्गीकरण के साथ जोड़कर तो देखे जाते हैं, लेकिन फिर भी जीवन यापन की पद्धतियों का आधार इन मानवीय समाजों के इतिहास और उनकी संस्कृतियों में आए बदलावों को समझने और एक्सप्लेन करने का एक बेहतर ढांचा है। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में पुरापाषाणकालीन इतिहास को उस समय प्रयोग किए गए औजारों के आकार और उनकी यूटिलिटी के आधार पर तीन क्रोनोलॉजिकल टाइम स्पैन्स में बांटा गया है। ये कालखंड हैं Lower Palaeolithic Period या निम्न पुरापाषाण काल, मिडिल Palaeolithic Period या मध्य पुरापाषाण काल और अपर Palaeolithic Period या उच्च पुरापाषाण काल।
निम्न पुरा पाषाण काल इन सभी में सबसे प्राचीन माना गया है और समकालीनता के आधार पर इस काल को Geologic Time Scale के प्लीस्टोसीन पीरियड के मध्य भाग से जोड़कर देखा गया है। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में Palaeolithic period की Chronology या कालक्रम के संदर्भ में बहुत क्लैरिटी नहीं है, पर ज्यादा पॉपुलर व्यू के अनुसार सबसे प्राचीन पत्थर के औजार बिल्लौरी पत्थर या पेबल्स से बनाए गए थे। पुरा पाषाणकालीन पत्थर के औजारों के विषय में दो सबसे प्राचीन डेट्स भारतीय उपमहाद्वीप यानी इंडियन सबकॉन्टिनेंट के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट, जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है, से मिले हैं। पाकिस्तान में रावलपिंडी के पास रिवात नामक स्थान से जो पुरापाषाणकालीन औजार मिले हैं, उन्हें आज से लगभग 20 लाख वर्ष पुराना माना गया है। और अगर इन डेट्स को सही माना जाए तो ये औजार अफ्रीका से मिले सबसे प्राचीन औजारों के समय के ही प्रतीत होते हैं। पाकिस्तान में ही दीना और जलालपुर नाम के दो शहरों के समीप ही झेलम नदी के आसपास कुछ और पुरापाषाणकालीन औजार मिले हैं, जिनकी डेट्स लगभग 12 लाख वर्ष पहले की बताई गई है। पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में ये डेट्स सबसे पुरानी मानी गई हैं। हाल में ही महाराष्ट्र में पुणे के पास बोरी नाम के स्थान से पुरापाषाणकालीन औजार मिले हैं, जिनको लगभग छह लाख सत्तर हजार वर्ष पहले का माना गया है। और इस तरह से बोरी से मिले औजारों की डेट्स भारतीय उपमहाद्वीप के अंदरूनी भाग यानी प्रायद्वीपीय भाग की सबसे प्राचीन तिथि है। सामान्य रूप से यह माना जा सकता है कि भारतीय उपमहाद्वीप में जो पुरापाषाणकालीन औजार मिले हैं, उनमें से सबसे पुराने औजार आज से कई लाख वर्ष पहले बनाए और प्रयोग किए गए थे। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में पैलियोलिथिक के टाइम पीरियड को एस्टैब्लिश करने का प्रयास भी किया गया है। आमतौर पर माना जाता है कि निम्न पुरापाषाण काल यानी Lower Palaeolithic की शुरुआत लगभग 6 लाख वर्ष पहले हुई थी और यह लगभग डेढ़ लाख वर्ष पहले तक चला। इस टाइम स्पैन में सबसे महत्वपूर्ण मानवीय प्रजाति होमो इरेक्टस थी। मध्य पुरापाषाण काल को लगभग डेढ़ लाख से चालीस हजार वर्ष पहले के बीच का माना गया है और इसी काल में आधुनिक मानव प्रजाति होमोसेपियंस का उदय हुआ था। उच्च पुरापाषाण काल को चालीस हजार से दस हजार वर्ष पहले का माना गया है और इस काल में आज की मानवीय प्रजाति, जिसे होमोसेपियंस सेपियंस के नाम से जाना जाता है, का उदय हुआ था।
इस मानचित्र के माध्यम से हमें इंडियन सबकॉन्टिनेंट में उन एरियाज के विषय में जानकारी मिल सकती है जहां से lower Palaeolithic period के stone tools मिले हैं। पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में तीन ऐसे रीजन्स हैं जहां ऐसा प्रतीत होता है कि Lower Palaeolithic एविडेंस लगभग पूरी तरह से नदारद है। ये हैं आज के गंगा यमुना के अत्यंत उपजाऊ मैदान और साथ ही सिंधु के मैदानों से लेकर थार रेगिस्तान का एक बड़ा हिस्सा। इस मानचित्र के अनुसार दक्कन के एक बड़े हिस्से से भी Lower Palaeolithic period के टूल्स नहीं मिलने के संकेत दिखाई देते हैं। यह कहना मुश्किल है कि इन सभी क्षेत्रों से Lower Palaeolithic टूल्स क्यों नहीं मिले हैं, पर ऐसा हो सकता है कि गंगा के मैदानों और सिंधु नदी से लेकर इंडो गैंजेटिक डिवाइड के क्षेत्र तक ये औजार इसलिए नहीं मिले हैं क्योंकि आज से लाखों वर्ष पहले यह पूरा क्षेत्र बहुत ही घने जंगलों से पटा पड़ा था और शायद इतने घने जंगल उस समय की मानवीय प्रजातियों के जीवन यापन करने के लिए बहुत अनुकूल न रहे हों। दूसरी तरफ दक्कन के विषय में यह तर्क दिया गया है कि इस पूरे क्षेत्र में मुंबई के पास फटे ज्वालामुखी के जमने की वजह से बनी चट्टानों, जिन्हें बसाल्ट कहा जाता है, से औजारों का निर्माण किया गया था, क्योंकि बसाल्ट एक ऐसा पत्थर है जो आसानी से टूट जाता है और हवा और पानी के प्रभाव से चूरे में परिवर्तित हो जाता है। इसलिए ये माना जाता है कि इस क्षेत्र में बनाए गए बसाल्ट के औजार इतने लंबे समय तक बचे नहीं रह सके और चूरे में परिवर्तित हो गए। इस तरह से ये ब्लैक कॉटन सॉइल का एक हिस्सा बन गए। इसलिए इस क्षेत्र से औजार लगभग न के बराबर मिले हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में जो सबसे महत्वपूर्ण पुरापाषाणकालीन क्षेत्र हैं वे इस प्रकार हैं। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में पीर पांजाल और सॉल्ट रेंज के बीच स्थित पोटवार क्षेत्र में सोहन नदी की घाटी, ब्यास घाटी, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर आदमगढ़ और bhimbetka, महाराष्ट्र में प्रवर नदी पर नेवासा और पटने, कर्नाटक के गुलबर्गा जिले में कृष्णा नदी की एक सहायक नदी पर स्थित हुंसगी नाम का स्थान, चेन्नई के पास अतिरामपक्कम, सौराष्ट्र में भादेर नदी घाटी का क्षेत्र, झारखंड के सिंहभूम जिले में रारो नदी घाटी का क्षेत्र, उड़ीसा में मयूरभंज में बुहार बलंग घाटी, कर्नाटक में घाटप्रभा बेसिन में अनागवाड़ी और बागलकोट जैसे स्थान। इसी मानचित्र में कुछ ऐसे क्षेत्रों को भी दर्शाया गया है जहां chopper-chopping और handaxe दोनों प्रकार की पुरापाषाणकालीन संस्कृतियों के साक्ष्य मिले हैं। यह बात इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि एक लंबे समय तक यह माना गया कि भारतीय उपमहाद्वीप में chopper-chopping और handaxe संस्कृतियां एक ही समय पर दो बिल्कुल अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्रों में पनपी थीं। इसके बारे में और बातचीत हम आगे करेंगे। निम्न पुरा पाषाणकालीन औजारों में चार सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं। यहां हम उनके विषय में थोड़ी बहुत और जानकारी हासिल करेंगे। इनमें से सबसे पहला औजार है हस्तकुठार या हैंड एक्स। यह निम्न पुरा पाषाणकालीन संस्कृतियों में सबसे ज्यादा प्रयोग में लाया जाने वाला औजार था। यह भारत के लगभग सभी हिस्सों से प्राप्त हुआ है। शुरुआती दौर में हस्तकुठार कोर से बनाया जाता था, पर धीरे-धीरे बाद के समय में इसे बड़े आकार के फ्लेक्स से भी बनाया जाने लगा, जिससे इसका स्वरूप और पतला और वजन हल्का होता गया। हैंड एक्स को सामान्य रूप से एक ऑल पर्पस टूल या बहुमुखी औजार के रूप में देखा जाता है। इसका मतलब यह है कि इस एक औजार का प्रयोग किसी भी वस्तु को काटने, छीलने या उसमें छेद करने के लिए किया जा सकता था। मध्य पुरा पाषाण काल आते आते इन सभी कामों के लिए अलग-अलग औजारों का प्रयोग किया जाने लगा था। आमतौर पर हस्तकुठार नाशपाती के आकार का होता है और इसे पकड़ने के लिए एक भारी भरकम कुंदा बनाया जाता था। यह आमतौर पर काफी भारी होता था, जिससे बड़े आकार के मोटी चमड़ी वाले जानवरों का शिकार किया जा सकता था। पुरा पाषाण काल का दूसरा महत्वपूर्ण औजार था विदारिणी या क्लीवर। क्लीवर आज के समय में प्रयोग किए जाने वाली कुल्हाड़ी के लोहे वाले हिस्से से मिलता जुलता होता था और इसमें हस्तकुठार के उलट कटिंग एज काफी चौड़ी होती थी, जिसके चलते इसे कुल्हाड़ी की तरह चीजों को काटने के लिए प्रयोग में लाया जाता होगा। सही मायनों में शायद इसका प्रयोग आज के समय में फावड़े या चौड़े खुरपे की तरह किया जाता होगा।
ये दोनों औजार आमतौर पर बाईफेस भी कहलाते हैं क्योंकि इन औजारों की दोनों सतहों के कोनों पर चोट करके धार बनाई जाती थी। निम्न पुरा पाषाण काल का तीसरा सबसे महत्वपूर्ण औजार खंडक या चॉपर था। यह एक बड़े आकार का औजार होता था जो सामान्य रूप से बिल्लौरी पत्थर को काटकर बनाया जाता था। इस औजार को पत्थर की केवल एक सतह पर चोट करके बनाया जाता था और इस रूप में यह एक यूनिफेशियल यानी एक ही सतह वाला औजार कहा जाता है। इसी के साथ सामान्य रूप से एक और औजार मिलता है जिसे कतरना उपकरण या चॉपिंग टूल कहा जाता है, जिनमें चॉपर के उलट दोनों सतहों पर चोट करके धार बनाई जाती थी। इसे भी आमतौर पर बिल्लौरी पत्थर को काटकर बनाया जाता था। जिन अलग-अलग औजारों की बात हमने अभी की है, उन्हीं औजारों के आधार पर निम्न पुरा पाषाणकालीन संस्कृतियों की पहचान की गई है। संस्कृति या कल्चर शब्द का प्रयोग आमतौर पर अलग-अलग कम्युनिटीज के इंपॉर्टेंट मटेरियल कैरेक्टरिस्टिक्स जैसे खानपान, भाषा, त्योहार आदि के लिए किया जाता है। पर जब हम आर्कियोलॉजी की बात करते हैं तो यहां पर संस्कृति या कल्चर शब्द के मायने कुछ अलग होते हैं। stone tools के कॉन्टेक्स्ट में किसी भी संस्कृति या कल्चर की पहचान या उसकी आइडेंटिटी उसमें यूज किए गए सबसे महत्वपूर्ण पत्थर के औजारों की शेप्स, उनके बनाने की तकनीक और उनमें यूज्ड पत्थर की किस्म जैसे अलग-अलग फैक्टर्स के बेसिस पर की जाती है। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में मुख्य रूप से दो प्रकार के Lower Palaeolithic कल्चर्स के एविडेंस दिखाई देते हैं। पहले को सोहन संस्कृति का नाम दिया गया है और दूसरे को एश्यूली संस्कृति के नाम से पहचाना गया है। सोहन संस्कृति विशेष रूप से इंडियन सबकॉन्टिनेंट के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में पाकिस्तान से लेकर भारत में शिवालिक की पहाड़ियों के अलग-अलग हिस्सों से प्राप्त हुई है। इसके सबसे शुरुआती और महत्वपूर्ण एविडेंस पाकिस्तान में पोटवार पठार के पास ही सोहन नदी के इलाके से प्राप्त हुए थे, जिनकी वजह से इस संस्कृति को सोहन संस्कृति का नाम दिया गया। इस संस्कृति की मुख्य पहचान बिल्लौरी पत्थर को काटकर बनाए गए chopper-chopping औजारों से की गई है और इसलिए मूल रूप से सोहन संस्कृति एक chopper-chopping औजार संस्कृति का ही रूप मानी जा सकती है। एश्यूली संस्कृति मुख्य रूप से भारतीय प्रायद्वीप यानी मध्य भारत से लेकर दक्षिण भारत तक के अलग-अलग हिस्सों से प्राप्त हुई है। यह संस्कृति मुख्य रूप से हस्तकुठार यानी handaxe पर आधारित औजार संस्कृति थी।
ये हस्तकुठार एक विशेष तकनीक से बनाए गए थे, जिस तकनीक से बने सबसे पहले हस्तकुठारों की खोज फ्रांस के सेंट एश्यूल नाम के क्षेत्र में की गई थी और इसीलिए इस प्रकार से बनाए गए हस्तकुठारों को एश्यूली संस्कृति का माना गया। भारत के अधिकांश हिस्सों से प्राप्त हस्तकुठार एश्यूली संस्कृति से जुड़े हुए ही माने गए हैं। यह ध्यान रखना चाहिए कि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में एक खास तकनीक से बनाए गए हस्तकुठारों में जो समानता थी, उसका यह मतलब नहीं है कि इन समुदायों के बीच आपस में किसी तरीके का कोई संपर्क था। यह समानता केवल पत्थर को तराशने की तकनीक भर तक सीमित थी। जैसा कि हम बात करते रहे हैं, इस संस्कृति के सबसे महत्वपूर्ण औजार थे हस्तकुठार यानी handaxe और विदारिणी यानी क्लीवर्स। इंडियन आर्कियोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में एक लंबे समय तक ये थ्योरी बहुत पॉपुलर रही कि भारतीय उपमहाद्वीप में chopper-chopping औजार संस्कृतियों और एश्यूली हस्तकुठार संस्कृतियों में एक क्लियर जियोग्राफिकल डिवीजन था। इसका मतलब यह है कि ऐसा माना जाता था कि ये दोनों संस्कृतियां लगभग एक ही समय पर उपमहाद्वीप के अलग-अलग हिस्सों में एग्जिस्टेंस में रही थीं। सोहन chopper-chopping संस्कृति को भारतीय उपमहाद्वीप के नॉर्थ वेस्टर्न एरियाज यानी आज के पाकिस्तान के उत्तरी हिस्सों और भारत में जम्मू कश्मीर से लेकर हिमाचल तक के कुछ क्षेत्रों तक सीमित माना गया था। साथ ही यह तर्क भी दिया गया था कि एश्यूली हस्तकुठार संस्कृति मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय भारत यानी मध्य भारत से लेकर दक्षिण तक फैली हुई थी। इस तरह से इन दोनों संस्कृतियों के जियोग्राफिकल डोमेन्स को एक इमेजिनरी लाइन यानी एक काल्पनिक रेखा से एक दूसरे से अलग माना गया और इस रेखा को मोवियस लाइन कहा गया, जो कि यह थ्योरी देने वाले आर्कियोलॉजिस्ट के नाम पर आधारित थी। पर बाद के समय में भारतीय पेनिनसुला यानी प्रायद्वीपीय भारत में कई ऐसे क्षेत्रों जैसे आज के आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य भारत की विंध्याचल पर्वतमालाओं के कई हिस्सों से chopper-chopping औजार प्राप्त हुए हैं। जिस मानचित्र को हमने पहले देखा था उससे भी यह बात स्पष्ट हो जाती है और इसलिए अब यह मान्यता ज्यादा पॉपुलर हो गई है कि Lower Palaeolithic कल्चर्स के कॉन्टेक्स्ट में उत्तर और दक्षिण भारत में अलग-अलग औजार संस्कृतियों की थ्योरी ठीक प्रतीत नहीं होती है।
Lower Palaeolithic की सबसे पॉपुलर संस्कृति निश्चित रूप से एश्यूली हस्तकुठार संस्कृति थी, जो भारत के बहुत से अलग अलग हिस्सों से प्राप्त हुई है। एश्यूली संस्कृति के साक्ष्य गंगा के मैदानों और उत्तर पश्चिमी भारत के साथ साथ पश्चिमी घाटों के हिस्सों को छोड़कर भारत के लगभग सभी भागों से प्राप्त हुए हैं। जैसा कि पहले भी बताया जा चुका है कि एश्यूली शब्द का प्रयोग हस्तकुठार यानी handaxe बनाने की एक तकनीक के लिए किया जाता है, जिसके सबसे शुरुआती साक्ष्य फ्रांस में सेंट एश्यूल नाम के स्थान से मिले थे। यह तकनीक हस्तकुठारों को बनाने की एक बेहतर और ज्यादा एफिशिएंट तकनीक मानी गई है। आमतौर पर इस तकनीक को इससे पहले यूज की जाने वाली तकनीक, जिसे एबिविलियन तकनीक कहा जाता है, के और विकसित रूप में देखा जाता है। एश्यूली तकनीक का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था कि इसमें औजार बनाने के लिए यूज्ड पत्थर पर की जाने वाली चोट को नियंत्रित रखा जाता था। इसका मतलब यह है कि पत्थर पर चोट करने के लिए जितने फोर्स की आवश्यकता थी उतना ही किया जाता था और इस तरह से बहुत हद तक इस चोट से निकलने वाले फ्लेक्स की शेप और फॉर्म को कंट्रोल किया जा सकता था। इस प्रोसेस को कंट्रोल्ड फ्लेकिंग या नियंत्रित शल्कीकरण कहा जाता है और इसके माध्यम से हस्तकुठार पर तेज और अच्छी धार बनाई जा सकती थी। एश्यूली तकनीक से बनाए गए हस्तकुठार बाइफेशियल कहलाते हैं। बाईफेस का अर्थ है दो सतह। बाइफेशियल टूल्स उन औजारों को कहा जाता है जिनमें दोनों सतह पर चोट करके धार बनाई जाती थी। अगर एक सामान्य उदाहरण के माध्यम से इसको एक्सप्लेन करें तो कह सकते हैं कि एक सिक्के की दो सतह या फेस होते हैं, जिन्हें हम हेड और टेल कहते हैं। इस सिक्के को अगर आपको धारदार बनाना है तो या तो आप केवल हेड या फिर केवल टेल की तरफ से चोट करके ऐसा कर सकते हैं, या फिर आप हेड और टेल दोनों तरफ से सिक्के पर चोट करके इसे धारदार बना सकते हैं। पहले केस में इस सिक्के को एक यूनिफेशियल टूल कहा जाएगा और दूसरे केस में इसे एक बाइफेशियल कहा जाएगा। लगभग इसी तकनीक का यूज करते हुए विदारिणी या क्लीवर्स का निर्माण भी किया जाता था। Lower Palaeolithic मानवीय समुदायों द्वारा प्रयोग किए गए औजारों की खोज से ये स्पष्ट संकेत मिलता है कि एश्यूली संस्कृति से जुड़े ये हंटर गैदरर्स आमतौर पर खुले आसमान के नीचे छोटी बड़ी नदियों या पानी के स्रोतों के आसपास ही रहते थे।
पर अन्य साक्ष्य इनकी बसावट के विषय में कुछ और जानकारी भी देते हैं। उदाहरण के लिए राजस्थान के डीडवाना क्षेत्र के आसपास मिले एविडेंस से प्रतीत होता है कि एश्यूली संस्कृति के हंटर गैदरर्स यहाँ तालाबों और छोटे नालों के आसपास तथा बालू के टीलों, जिनको अंग्रेजी में सैंड ड्यून्स कहा जाता है, पर रहते थे। मध्य भारत में bhimbetka जैसे स्थानों पर बने रॉक शेल्टर्स में भी ये लोग रुकते थे, जैसा कि यहाँ खुदाई में मिले acheulian hand axes से स्पष्ट प्रतीत होता है। इसी क्षेत्र के पास रायसेन जिले में छोटी-छोटी मौसमी नदियों और नालों के आसपास बड़े पैमाने पर एश्यूली औजार प्राप्त हुए हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि ये दोनों क्षेत्र अलग-अलग मौसमों में रुकने के लिए प्रयोग में लिए जाते थे। सर्दियों या बारिश के दिनों में रॉक शेल्टर्स में रुका जाता था, जबकि बाकी समय खुले आसमान के नीचे इन नदी नालों के आसपास समय बिताया जाता था। एश्यूली संस्कृति से जुड़े कुछ ऐसे क्षेत्र भी मिले हैं जिन्हें फैक्ट्री साइट्स या कारखानों की संज्ञा दी गई है। ये वे स्थान हैं जहां बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन की अलग-अलग स्टेजेस के औजार और पत्थर के टुकड़े मिले हैं। ऐसा लगता है कि ये स्थान केवल औजार बनाने के लिए यूज में लिए जाते थे और आमतौर पर ऐसी जगह पे होते थे जहां औजार बनाने के लिए पत्थर आसानी से अवेलेबल था। एश्यूली संस्कृति से जुड़ी हुई इस प्रकार की फैक्ट्री साइट्स ललितपुर, अनागवाड़ी और चिरखी नेवासा जैसी साइट से मिली हैं। ऐसी ही एक पॉसिबल साइट कर्नाटक में हुंसगी भी थी। हालांकि Lower Palaeolithic संस्कृतियों के कॉन्टेक्स्ट में उनके पत्थर के औजारों के अलावा बहुत कुछ और जानकारी मिलना लगभग असंभव प्रतीत होता है, लेकिन फिर भी कुछ स्थानों पर जहां पर Palaeolithic संदर्भों में हॉरिजॉन्टल एक्सकेवेशंस किए गए हैं, वहां से इन कम्युनिटीज के जीवन के कुछ और पहलुओं, खास तौर पर उनके द्वारा बनाए गए पॉसिबल हैबिटेशन स्ट्रक्चर्स यानी आवासीय ढांचों या रहने के स्थानों की कुछ जानकारी मिलती है। इन स्थानों में मध्य प्रदेश में bhimbetka के रॉक शेल्टर्स, महाराष्ट्र में प्रवर नदी के किनारे स्थित चिरखी और कर्नाटक में कृष्णा नदी के किनारे स्थित हुंसगी महत्वपूर्ण हैं। bhimbetka में एश्यूली संस्कृति के काल में ऐसे साक्ष्य मिलते हैं जिससे लगता है कि गुफा के अंदर ही पत्थरों को जोड़कर एक दीवार बनाने का प्रयास किया गया था। bhimbetka की गुफाओं को फैक्ट्री साइट्स यानी कारखाने के रूप में भी आइडेंटिफाई किया गया है। इसका मतलब यह है कि कुछ गुफाओं में केवल पत्थर के औजार बनाने का काम किया जाता था।
इसी तरह चिरखी भी एक बहुत समृद्ध फैक्ट्री साइट है, जहां 15 बाई 15 मीटर के छोटे से हिस्से में लगभग 2000 पत्थर के औजारों के अवशेष मिले थे। हुंसगी में एक ओवल यानी अंडाकार चबूतरा मिला है जो लगभग पैंसठ स्क्वायर मीटर के एरिया का है और यहां से लगभग 600 औजार प्राप्त हुए हैं। यह चबूतरा चारों ओर से ग्रेनाइट के पट्टों से घिरा हुआ था, जिनमें से कुछ शायद मानव द्वारा वहां जानबूझकर रखे गए थे, जिससे झोपड़ी नुमा स्ट्रक्चर को बनाया जा सके। हुंसगी से प्राप्त ज्यादातर औजार चूना पत्थर के बने हुए थे। इसी तरह का एक और स्थान बिहार में मुंगेर के पास स्थित पैसरा में है, जहां एश्यूली संस्कृति से संबंधित कई चबूतरे मिले हैं, जहां औजारों का निर्माण किया जाता था। इस पूरे क्षेत्र में बड़ी संख्या में मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस में अलग-अलग स्टेज के औजार और पत्थर के टुकड़े मिले हैं। यहां की सबसे महत्वपूर्ण खोज है ऐसे ही एक चबूतरे के पास लगभग आठ पोस्ट होल्स का मिलना। पोस्ट होल्स का मतलब होता है झोपड़ी बनाने के लिए लकड़ी के खंभे गाड़ने के गड्ढे। इस तरह के एविडेंस यह इंडिकेट करते हैं कि एश्यूली संस्कृति से एसोसिएटेड ह्यूमन कम्युनिटीज जहां भी रुकती थीं, वहां किसी न किसी रूप में हैबिटेशनल स्ट्रक्चर्स का निर्माण करती थीं। पर इसके बारे में बहुत ब्रॉड लेवल पे कुछ भी कह पाना अभी बहुत मुश्किल है। कुछ भी हो, इस तरीके के एविडेंस कई इंटरेस्टिंग पॉसिबिलिटीज की ओर इशारा तो करते ही हैं।